आज के इस वीडियो में मैं आपको HDFC bank के बिजनेस regalia credit card के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं कि यह credit card क्या होते हैं, इसके कौन-कौन से बेनिफिट्स होते हैं, कौन-कौन से चार्जेस होते हैं और इस credit card को कौन-कौन से लोग ले पाएंगे। बिल्कुल चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। बिल्कुल चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको काफ़ी आसानी तरीके से HDFC bank के बिजनेस regalia credit card के बेनिफिट के बारे में आपको सब कुछ बता देते हैं। वेल बात करें बेनिफिट के बारे में तो यह एक प्रकार का रिवॉर्ड पॉइंट और कैशबैक credit card होने वाला है। इसकी सहायता से यदि आप एक सौ पचास रुपये का स्पेंडिंग करते हैं तो उस पर आपको चार कैशबैक पॉइंट काफ़ी आसानी तरीके से मिल जाएंगे। वेल बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो अगला बेनिफिट काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि आप इस credit card से जितना भी पैसा निकालोगे आप उसे पचास दिन तक बिना किसी ब्याज के काफ़ी आसानी तरीके से उसको बिल्कुल फ्री में यूज़ कर पाओगे। फिर बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो यदि आप इस credit card की सहायता से एक साल में पाँच लाख रुपए का ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको दस हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट काफ़ी आसानी तरीके से मिल जाएंगे। यदि आप एक साल के अंदर आठ लाख का ट्रांजैक्शन करते हो तो उस पर आपको पंद्रह हज़ार कैशबैक पॉइंट बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। फिर बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो आप इस credit card के माध्यम से डोमेस्टिक लेवल पर एक साल में बारह बार और इंटरनेशनल लेवल पर एक साल में छः बार एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस की सुविधा बिल्कुल फ्री में ले पाएंगे। वेल बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो जैसा कि आप जानते हैं मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आप इस credit card के माध्यम से जितना भी पैसा निकालोगे उससे आप पचास दिन बिल्कुल फ्री में बिना किसी ब्याज के यूज़ कर पाओगे। वेल बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो यदि आप इस credit card के माध्यम से बिजली का बिल पेमेंट करते हैं, टेलीफोन का बिल पेमेंट करते हैं या फिर इंटरनेट का बिल पेमेंट करते हैं, या गाइज आप इस credit card के माध्यम से किसी भी प्रकार का कोई टैक्स पेमेंट करते हैं तो उस पर आपको मंथली फाइव परसेंट का कैशबैक काफ़ी आसानी तरीके से मिल जाएगा। फिर बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो गाइज अगला बेनिफिट काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप इस credit card के माध्यम से प्री अप्रूव्ड लोन काफ़ी आसानी तरीके से ले पाएंगे और आप इस credit card के माध्यम से आपको कैश विड्रॉल की फैसिलिटी भी मिल जाएगी। वेल बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो आप अपने बड़े बड़े खर्चों को ईएमआई में कन्वर्ट करके उसे काफ़ी आसानी तरीके से पे कर पाओगे। बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो गाइज यदि आप इस credit card के माध्यम से स्मार्ट पे का यूज़ करके यूटिलिटी का बिल पेमेंट करते हो तो आपको काफ़ी आसानी तरीके से अट्ठारह सौ का बेनिफिट मिल जाएगा। फिर बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो यदि आपका credit card खो जाता है और तुरंत बाद ही आप अपने कस्टमर सपोर्ट को बता देते हो, उसके बाद यदि आपका credit card से किसी भी प्रकार का कोई फ्रॉड ट्रांजेक्शन होता है तो उसके लिए आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, उसके लिए आपके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई लायबिलिटी नहीं आएगी। फिर बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो आप इस credit card के माध्यम से फ्यूलिंग सबचार्ज की आपकी सुविधा मिलती है। यदि आप किसी भी पेट्रोल पंप के माध्यम से मिनिमम में चार सौ रुपये का और मैक्सिमम में पाँच हज़ार रुपये तक का ट्रांजेक्शन करते हो तो उस पर आपको जो फ्यूलिंग सब चार्ज लगता है वह पूरी तरह से माफ़ हो जाएगा। वेल बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो गाइस जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आप इस credit card के माध्यम से यदि ज़्यादा ट्रांजैक्शन करोगे तो आपको जो रिन्यूअल फ़ी है वह पूरी तरह से माफ़ हो जाएगा। यदि आप इस credit card के माध्यम से एक साल में तीन लाख रुपए का ट्रांजेक्शन करते हो तो उस पर जो आपका रिन्यूअल फ़ी रहेगा वह पूरी तरह से माफ़ हो जाएगा। आप अपने बड़े बड़े खर्चों को काफ़ी आसानी तरीके से स्मार्ट ई में पे कर पाओगे। वेल बात करें अगले बेनिफिट के बारे में तो गाइस अगला बेनिफिट होने वाला है इंश्योरेंस के बारे में। यहाँ पर एयर एक्सीडेंटल डेथ कवर एक करोड़ रुपए का होने वाला है। इमरजेंसी के लिए आपको पंद्रह लाख का कवर काफ़ी आसानी तरीके से मिल जाता है। वेल गाइस चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं और आपको काफ़ी आसानी तरीके से इस credit card के अगले बेनिफिट के बारे में आपको सब कुछ बता देते हैं। वेल बात करें बेनिफिट के बारे में तो गाइस आप इस credit card के माध्यम से काफ़ी आसानी तरीके से पाँच हज़ार का बिना पिन का ट्रांजेक्शन कर पाओगे। वेल गाइस चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आपको हम ये बता देते हैं कि आप अपने credit card के पिन को कैसे सेट कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको इस नंबर पर कॉल कर लेना है जो आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। उसके बाद आपको अपने credit card के लास्ट चार अंक को डाल देना है। उसके बाद गाइज आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। उसके बाद आप अपने credit card के पिन को काफ़ी आसानी तरीके से सेट कर पाओगे। वेल गाइस चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको काफ़ी आसानी तरीके से ये बता देते हैं कि HDFC bank के बिजनेस regalia credit card को कौन कौन से लोग ले पाएंगे। यहाँ पर कोई भी सेल्फ एम्प्लॉय पर्सन इस credit card को काफ़ी आसानी तरीके से ले पाएगा। उसके लिए उस सेल्फ एम्प्लॉय के पास 12 लाख रुपए से ज़्यादा एनुअली आईटीआर होना चाहिए। एज के बारे में बात करें तो मिनिमम एज 21 साल से लेकर पैंसठ साल के बीच में होनी चाहिए। वेल गाइस फटाफट से अब मैं आपको इस credit card के फी और चार्जेस के बारे में सब कुछ बता देता हूँ। वेल गाइस इस credit card के लिए आपको पूरे पच्चीस सौ रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। यदि आप इसे माफ़ करवाना चाहते हो तो सिंपली में आप इस credit card के माध्यम से यदि एक साल में तीन लाख रुपए का ट्रांजेक्शन करते हो तो आपका जो ये रिन्यूअल फी है वह पूरी तरह से माफ़ हो जाएगा। वेल गाइस आपने देखा कि मैंने आज के इस वीडियो में आपको कितनी आसानी से HDFC bank के बिजनेस regalia credit card के बारे में आपको सब कुछ बता दिया है कि यह credit card क्या होते हैं, कौन कौन से बेनिफिट्स होते हैं, कौन कौन से चार्जेस होते हैं। वेल गाइस आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वेल गाइस यदि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। इसी प्रकार की वीडियो के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
There's nobody else.